hello फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे आपने ना बनाया होगा ना खाया होगा। बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही यूनिक और टेस्टी तो है ही। इसकी टेस्ट के आप दीवाने हो जाएंगे। हफ्ते में दो से तीन बार इसे ज़रूर बनाएंगे और घर में है अगर छोटे बच्चे तो वो इसे मांग मांग कर खाएंगे। चलिए तो फिर बिना देरी फटाफट से करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले थोड़ी सी मूंगफली, लगभग वन फोर्थ कप मूंगफली ली है, इसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे। मूंगफली से हमारे नाश्ते का टेस्ट तो बढ़ेगा, साथ में ही उसमें बहुत ही अच्छा क्रंच भी ऐड हो जाएगा। मूंगफली को भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप चाहें तो इनका छिलका हटाकर या इसे खाकर भी चेक कर सकते हैं। चलिए तो दो से तीन मिनट में मूंगफली हमारी अच्छी तरीके से भुन चुकी है। अब हम क्या करेंगे कि मूंगफली को किसी प्लेट में निकाल लेंगे, जिससे कि ये पूरी तरीके से ठंडी हो सके। और ठंडी होने के बाद ही इसे हमें ग्राइंड करना है, जिससे कि इनका तेल ना छूटे। चलिए जब तक मूंगफली हमारी ठंडी हो रही है, इधर हमने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के उबले आलूओं को और इन्हें हमें अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं। बस ध्यान इसी बात का देना है कि इसमें आलूओं की गुठलियां ना हो। और यहाँ आलू भी हमारे अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे हमारी भुनी हुई मूंगफली के पाउडर को, जिससे कि हमारे नाश्ते का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। साथ ही हम डालेंगे इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च। अब इसमें हम कुछ बेसिक से मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें, क्योंकि इसमें हमने पहले ही हरी मिर्च को भी डाल रखा है। साथ ही डालेंगे वन फोर्थ चम्मच हल्दी और एक बड़ा चम्मच चाट मसाला। आप चाहें तो चाट मसाला की जगह अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ आलूओं में आप अपने पसंद के किसी भी मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि जीरा पाउडर, गरम मसाला। अब हम क्या करेंगे कि इन सभी चीज़ों को आलूओं में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो हाथों को साफ करके मैंने यहाँ सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। इस नाश्ते में हम आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए ये नाश्ता बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। चलिए तो हमारा आलू मसाला यहाँ पर रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि किसी चम्मच को सेट कर लेंगे, जैसे कि आलू मसाले की यहाँ जो हम बॉल बनाए ना वो सेम अमाउंट में हो। और हाँ फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लग रही है या थोड़ी भी यूज़फुल लग रही है तो इसे एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए तो हमने यहाँ सारे ही आलू मसाले की बॉल्स बनाकर रेडी कर ली है। अब हम क्या करेंगे कि हम लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे लगभग आधा कप दूध और आधा कप ही पानी को। इसे अभी हम ना साइड में रख देंगे और अब हम लेंगे कुछ ब्रेड्स को। यहाँ पर मैंने वाइट ब्रेड ली है, आप चाहें तो यहाँ ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे कि ब्रेड की सभी एजेस को कट कर लेंगे, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा बनता है। और ये जो ब्रेड की कटी एजेस है ना, इसे आप बिल्कुल ना फेंकें। आप चाहें तो इससे ब्रेड क्रम्स बना लें या आप ना इनसे बहुत ही झटपट हलवा भी बना सकते हैं, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। चलिए तो यहाँ ब्रेड की एजेस को मैंने कट कर लिया है। और अब नाश्ता बनाने के लिए हमने जो ये दूध और पानी को मिक्स करके रखा है ना, उसमें सबसे पहले हम डालेंगे एक ब्रेड को। ब्रेड ना बहुत ही जल्दी से दूध और पानी को सोख कर लेती है, इसलिए हमें इसे झटपट निकालेंगे और इसे दबाते हुए इसका सारा ही दूध निकाल लेंगे। दूध से ना हमारे नाश्ते का एक तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है और इससे ब्रेड भी काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है। और अब हम क्या करेंगे कि इस ब्रेड पर रखेंगे हमारे रेडी की हुई आलू मसाला बॉल को और अब ब्रेड की सभी एजेस को उठाते हुए इसे हम अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे। इस समय ब्रेड काफ़ी सॉफ्ट होती है ना, तो बहुत ही आसानी से हम मसाले को कवर कर कर उसे इस तरीके से बॉल का शेप दे देते हैं। देखने में थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो ये देखिए, इसी तरीके से मैंने दूसरे नाश्ते को भी बनाकर तैयार कर लिया है। चलिए तो हमने सभी नाश्ते को इस तरीके से रेडी कर लिया है। इसे भी हम दो तरीके से कुक कर सकते हैं। अगर आपको ऑयली खाना पसंद है तो आप क्या करें कि तेल को अच्छा गर्म कर ले और गर्म तेल में जितनी भी आपकी कढ़ाई में नाश्ते आ सकते हैं उसे डाल देंगे। स्टार्टिंग में हम चम्मच को नहीं लगाएंगे और गैस की फ्लेम को यहाँ हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। जब एक तरफ से इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो इसे हम टर्न कर देंगे। इस समय गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें, इसे एक बार भी हाई न करें क्योंकि उससे ब्रेड का कलर बहुत ही जल्दी चेंज हो जाएगा पर वो अंदर से पकेगी नहीं। इसे ऐसे ही अलटते पलटते दोनों साइड अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तरीके का बहुत ही चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। जो लोग ऑयली खाना पसंद करते हैं ना, उन्हें ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि बाहर से ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होता है और अंदर से चटपटी स्टफिंग वाला। और जो लोग ऑयली खाना नहीं पसंद करते हैं वो क्या करें कि किसी पैन को गैस पे चढ़ा दे, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही आधा चम्मच जीरा, साथ ही आधा चम्मच राई। अब डालें एक बड़ा चम्मच तेल, जिससे कि इसका नाश्ते में बहुत ही अच्छा क्रंच आता है। साथ में ही अच्छे कलर के लिए इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें हम डालेंगे एक ही चम्मच पाव भाजी मसाला। आप चाहें तो यहाँ सांभर मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी मसालों को हम हल्का सा मिक्स कर देंगे। अब डालें इसमें खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया।
इसे भी देंगे हम हल्का सा मिक्स। और अब फटाफट से इसमें हम लगभग दो चम्मच पानी डाल देंगे, जिससे कि ये मसाले हमारे जले नहीं। पानी यहाँ पर थोड़ा कम ही डाले, गलती से मुझसे पानी ज़्यादा हो गया था तो मैंने क्या करा कि पानी को अच्छी तरीके से रिड्यूस होने दिया। और अब इसमें हम हमारे तैयार नाश्ते को एक एक करके डाल देते हैं। इसे थोड़े से सेकने के बाद पैन को इस तरीके से घुमाते हुए नाश्ते को हम सेक लेते हैं। तो ये देखिए, मसालों की बहुत ही अच्छी कोटिंग हमारे नाश्ते पर हो चुकी है। देखने में ही लग रहा है ना लाजवाब। ऐसे ही इसे हम दो से तीन मिनट तक अलटते पलटते हुए सेक लेंगे, जिससे कि नाश्ता हमारा बाहर से भी थोड़ा सा क्रिस्पी हो सके। तो दो से तीन मिनट नाश्ते को हमने अच्छी तरीके से सेक लिया है और नाश्ता भी हमारा रेडी हो गया है। Bina aata, maida, सूजी के नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है और खाकर भी कोई पता नहीं लगा सकता कि ये नाश्ता आपने किस चीज़ से बनाया है। फ्राई किए हुए नाश्ते की अपेक्षा ये वाला हल्का सा सॉफ्ट होता है, तो आपको जैसा भी टेक्सचर पसंद हो आप उस तरीके से इस नाश्ते को बना सकते हैं। और आप ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.